ये गाइस अब बनाते हैं निमोना बहुत ही बढ़िया वाला यूपी स्टाइल में। अरे भाई क्या क्या बन रहा है आज? ये तो मटर लग रही है मटर छीले जा रहे हैं। और
तो ये ना सारे यूपी वाले इंक्लूडिंग हमारे पति जी को भी बहुत पसंद है यूपी स्टाइल मटर का निमोना। बहुत
भाई ठंडियों में अगर यूपी वालों के घर में अगर एक दिन निमोना ना बना तो क्या बना?
<laughs>
ठंडियाँ निकल गई पता ही नहीं चला ऐसा तो लगेगा।
हाँ ये बात तो सही है और हम
तो हम लोगों के दिन एक दिन मटर बनता है जिसके लिए ये बस बनाने जा रही है तो अभी मटर छीली जा रही है। तो मटर के निमोने में क्या थोड़ी मटर ज़्यादा लगती है तो इसलिए थोड़ी मेहनत ज़्यादा पड़ेगी।
हम्म पर कोई बात नहीं।
बट कोई नहीं चल रहा है काम जोरों पे।
अच्छा एक इसमें स्पेशल बताऊँ मैंने बहुत दिन बाद सीखा मटर का निमोना।
<laughs>
तो चलो आपको रेसिपी शेयर करते हैं अपनी यूपी स्टाइल मटर का निमोना की। तो मटर के निमोने के लिए सब सामान तैयार हो गया है। थोड़ा सा प्लेन मटर मैंने अलग से भी निकाल लिया है ये मटर को मैंने पीस लिया है। और इसमें धनिया, अदरक और लहसुन है। और इसमें टमाटर है, टमाटर ऑप्शनल है। कई लोग कहते कि टमाटर नहीं डालते, पर देसी टमाटर खट्टा खट्टा होता है, इसलिए मुझे अच्छा लगता है। बाकी ये आलू हैं। तो चलते हैं, पहले हम आलू को फ्राई करेंगे, फिर आगे की प्रोसेस करेंगे। आलू फ्राई करने के लिए डाल दिया है और इसको बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना, इसकी स्किन थोड़ी सी सिकुड़ जाती है, तब तक इसको फ्राई करना है। हम्म। अब इसमें पिसी हुई मटर है, ये डाल दिया। और मटर को अच्छे से तेल में मिला लेंगे ताकि ये अच्छे से पक सके ये। अब इसमें आपको चार से पाँच मिनट इसको पकाने में लगेंगे अभी। गैस ऑन कर देती मैं क्या बंद कर दी थी कि जले ना। और मेरे में मेरे क्या मतलब सरसों के तेल में मैं बना रही थी। अगर आप चाहो तो तेल भी चेंज कर सकते हो इसका, पर सरसों के तेल हेल्दी होता है इसलिए मैं बना रही थी। ये देखो जब और कैसे ये पक गई है पता चलेगा जब ये सूख जाएगी पूरा, तब आपको पता चल जाएगा कि ये पक गई है। बस थोड़ा चलाते रहना क्योंकि वो फिर चिपक जाती है। तो हम इसमें डालनी है टमाटर। टमाटर हल्का गल जाएगा साथ साथ में। इसमें डालेंगे धनिया, लहसुन और अदरक का पेस्ट मिला के। तो ये <clears throat> ग्रे, ये बन रहा है, उसका ग्रेवी पक रहा है। निमोने का साथ में मटर भी डाल देते हैं ताकि अच्छे से पक जाए। फिर इसको मिला लो आप ऐसे। और पता ये ऐसी डिश होती है कि सबसे कम मसाले से बनती है ना जी।
और बहुत फ़ायदा करती है।
फ़ायदा
ठंडियों में आपके लिए तो अमृत समान है समझ लीजिए।
फ़ायदा कैसे?
सरसों का तेल जो यूज़ हुआ है बढ़िया एकदम मस्त।
हाँ सरसों का तेल तो बहुत गर्म करेगा एक्चुअली और लहसुन भी बहुत सारा हमने यूज़ किया है।
हम्म।
तो लहसुन तो आप जानते हो हार्ट के लिए भी अच्छा होता है।
हाँ तो और जो धनिया इसमें जा रहा है।
ये देखो बस।
हो गया। थोड़ा प्रिफरली का अगर आजकल तो होटलों में भी मिलता है तो डाल सकते हो तो डेढ़ चम्मच कर दो। और अगर नहीं है तो कोई इशू ही नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा चीज़ें और थोड़ा सा एक चम्मच कुकिंग करते करते वैसे अंदाज़ा हो जाता है। ये गया हमारा एक चम्मच मिर्चा और छोटी चुटकी एक चम्मच हल्दी। बस इतनी ही चीज़ें ये डिश मांगती ये गई हल्दी, हो गया।
बस अब खत्म हो गया और पकने के लिए रेडी हो रही है।
बस मैं आपको अभी
तो मिलते हैं थोड़ी देर में जब तक पक जाए।
और हाँ बाकी इसमें एक मैं थोड़ा सा मेरे को अच्छा लगता है गरम मसाला मिलाना तो मैं वो लास्ट में मिलाऊँगी।
आपको भी अच्छा लगे तो मिला लीजिए, नहीं तो बिल्कुल प्लेन भी अच्छी लगेगी और एकदम मस्त लगेगी।
हाँ।
और इस
और बहुत सारे घरों में ना क्या टमाटर नहीं डालते, पर मेरे को अच्छा लगा तो मैंने डाल दिया। तो आपको अगर पसंद ना हो तो आप टमाटर नहीं डालिए। तो साथ में हम आलू भी डाल दे रहे हैं।
जो हमने पहले फ्राई करके रख लिए थे गाइस
हाँ और ये मैंने <clears throat> fry किए थे मैंने थोड़े से मटर मतलब एकदम सेंगे मटर है ये। और फ्राई इसलिए किए थे कि क्योंकि लुक अच्छा देता है, ऐसा कोई नेसेसिटी नहीं है कि आपको डालना ही है। मैं तो इसलिए देती हूँ लुक अच्छा देता है ये।
तो ये देखिए एकदम मटर लग रही है ना, लटपट चटपट।
<laughs> तो बस थोड़ी देर में जैसे ही निमोना पकता है वैसे ही आपको दिखाते हैं।
तो और मिलते हैं डाइनिंग टेबल पे।
तो ये हो गया बंद। अब इसको थोड़ा पका दिया जाए। लास्ट बट not least ये हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक मिला दो।
फाइनली जानदार निमोना बन के हो गया है तैयार खाने के लिए। तो चलते हैं खाने के टेबल पे, मिलते हैं आपसे। तो फाइनली गाइस ये देखिए आ गई अपनी निमोना। दिख रहा है ना एकदम टेस्टी टेस्ट।
निमोनिया?
निमोना निमोना निमोनिया नहीं है।
ये नॉनसेंस बच्चे क्या समझे निमोनिया?
तो ये लोग इन लोगों को लग रहा है कि मैं निमोनिया बोल रहा हूँ, निमोनिया नहीं है, ये निमोना है। जो निमोना खाता है उसको निमोनिया नहीं होता। तो इसलिए आप निमोना खाइए ठंडियों में, क्योंकि एक ही टाइम तो खाने को मिले।
तो एक्सपर्ट व्यू हम लोग लेते हैं। कैसा लगा?
बहुत ही एकदम यमी है। पूरे गांव का टेस्ट याद आ गया गाइस मेरे को, बहुत दिनों बाद निमोना खा रहे हैं तो।
मतलब पक्का। और पता है आप लोगों को बताती हूँ एक सीक्रेट ही, मैंने फर्स्ट टाइम बनाया निमोना।
लेकिन है अच्छा बना।
हम्म, ठीक।
आज के ब्लॉग में बस इतना ही गाइस, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार।